हमारी सोल भी कंप्लीट है, उसको कुछ पाना नहीं है, उसको कुछ खोना नहीं है, वो है, पर वो पाने और खोने का एक्सपीरियंस लेती है। जैसे आपने कहा कि कर्मों को भुगतना पड़ता है, इसके कर्म अच्छे नहीं हैं, क्योंकि कर्मों को हमेशा हम एक पनिशमेंट से देखते हैं, पर वास्तव में Karma एक फीडबैक सिस्टम है। हमें लोटस तो बहुत सुंदर लगता है, पर जो लोटस के नीचे जो कीचड़ है वो हमें अच्छा नहीं लगता। ये क्यों एग्जिस्ट करता है? पर अगर हम उसे सुंदरम की ऊर्जा से देखते हैं तो हम ये रियलाइज़ करेंगे कि अगर कीचड़ नहीं है तो लोटस भी नहीं होगा। लाइफ में एक्सपीरियंसेस करने हैं, लाइफ में अपने आप को ग्रो करना है, हमें एक डार्क नाइट से जाना पड़ता है और उस डार्क नाइट के बाद हमारा जो पोटेंशियल रेज होता है उसके तो कहने ही क्या।
दैट मीन्स कि आपको चैलेंजेस आएंगे and you have to maintain patience.
Patience तो ये सबकी लाइफ में आता है। तो सिर्फ यही है कि हमें कंप्लेंट नहीं करना किसी चीज़ पे, ब्लेम नहीं करना, और जो आया है उसको हम अपना बेस्ट दें, यही हमें लाइफ में अपनी तरफ अपना फोकस रखना चाहिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे इस शो में जिसका नाम है Meri Kalam. दोस्तों, आज जिन ऑथर को हम ला रहे हैं उनका नाम है hitesh vashisht. Hitesh vashisht जी एक पास्ट लाइफ रिग्रेशनिस्ट हैं और साथ ही साथ एक लाइफ कोच भी हैं। उनकी किताब का नाम है Sundram Speaks. कौन है सुंदरम? क्या मैसेज है इनका हमारे लिए? क्या विजडम है जो हम सभी को अपने जीवन में उतारनी है? आइए जानते हैं आज के इस एपिसोड में। सो, हितेश, आपने ये बुक लिखी है Sundram Speaks, तो बहुत अट्रैक्टिव है इसका कवर पेज।
जी।
लेकिन कवर पेज पे जाने से पहले मैं जानना चाहूँगी कि सुंदरम क्या है? हमने ये मूवीज़ में सुना है सत्यम शिवम सुंदरम, क्या कोई कनेक्शन है?
जी। <laughs> देखिए, जो शब्द सुंदरम है, it's a Sanskrit word, Sanskrit से आया है और जो हमें सुंदरता के बारे में बताता है, है ना।
<laughs> yes.
जब हम ज़्यादातर सुंदरता की बात करते हैं तो किसी के शरीर के साथ, किसी के नैन नक्श के साथ जोड़ते हैं, किसी की कद काठी के साथ जोड़ते हैं। पर जब वास्तव में सुंदरता की बात होती है वो हमारी दृष्टि से होती है, क्योंकि इस संसार में जो कुछ भी बना है वो सुंदरम ऊर्जा से बना है, यानी कि वो सुंदर ही है, इसीलिए उसका निर्माण हुआ है। अब अगर आप उस चीज़ में सुंदरता नहीं देख पा रहे हैं तो ये प्रॉब्लम उस चीज़ की नहीं है, है ना। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कहूँ कि हमें लोटस तो बहुत सुंदर लगता है, पर जो लोटस के नीचे जो कीचड़ है वो हमें अच्छा नहीं लगता। हमें लगता है कि पाँव गंदे हो जाएंगे या फर्श गंदा हो जाएगा, ये क्यों एग्जिस्ट करता है?
पर अगर हम उसे सुंदरम की ऊर्जा से देखते हैं तो हम ये रियलाइज़ करेंगे कि अगर कीचड़ नहीं है तो लोटस भी नहीं होगा, है ना। अगर हम उसको सुंदरम स्पेस से देखेंगे तो हम ये रियलाइज़ करेंगे कि इसी से ही जो लोटस है अपनी स्ट्रेंथ ले रहा है, है ना। तो इन दोनों को आप दो स्पेसेस में भी बांट सकते हैं। जैसे लोटस क्या है, हमारा स्पिरिचुअल प्लेन है, हमारा फिजिकल प्लेन क्या है, हमारा कीचड़ है। ज़्यादातर जब हम स्पिरिचुअलिटी में आते हैं तो हम क्या करते हैं, हम वी एम फॉर स्पिरिचुअलिटी, कि हमें ऊपर की तरफ बढ़ना है। गलत बात नहीं है, हमें स्पिरिचुअलिटी में ऊपर अपनी कॉन्शियसनेस को एक्सपैंड करना चाहिए, पर अपनी रूट्स में ग्राउंडेड रहना चाहिए। क्योंकि अगर हम अपनी फिजिकलिटी में ग्राउंडेड नहीं रहेंगे तो क्या होगा, स्पिरिचुअलिटी हमारे किसी काम की नहीं होगी। फिर हम सिर्फ जिसे कहते हैं कि हिमालय पर रहेंगे और संसार से दूर चले जाएंगे, क्योंकि हमारे लिए स्पिरिचुअलिटी का मतलब यही हो जाता है कि हम हिमालयाज़ पे चले जाएं, वहाँ ध्यान करें, साधना करें और अपनी फिजिकलिटी से दूर चले जाएं। पर वहाँ जाने के बावजूद भी आपका जो स्ट्रेस है, जो आपका अंदर टर्मोइल चल रहा है, वो कभी भी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि आप लाइफ के एक एस्पेक्ट को मिस कर रहे हैं। तो सुंदरम हमें सिखाता है कि स्पिरिचुअल फिजिकल दोनों बराबर हैं, सेम है, और जैसे सिक्के के दो पहलू होते हैं, ये वैसे ही एक दूसरे के साथ चलते हैं। सो, सुंदरम यानी कि अगर कोई चीज़ बनी है, अगर सृष्टि में किसी चीज़ का निर्माण हुआ है, तो उसका कोई मतलब है। आपको उसका मतलब नहीं पता, वो अलग बात है, पर अगर वो है तो उसका कोई मतलब है, और वो मतलब सुंदर है।
जी, ये तो एक बड़ा ही ब्यूटीफुल डिस्क्रिप्शन था। पर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि क्या ये कोई व्यक्ति है सुंदरम? एक तो दृष्टि तो है ही, क्या कोई व्यक्ति विशेष भी है?
जी जी देखिए, सुंदरम हम सब में है, हम सब में एक सुंदरम वास करता है। या मैं ऐसे कह लूं कि Sundaram is equals to your soul. आपकी आत्मा ही वो सुंदरम का काम करती है, क्योंकि आपकी जो दिव्य दृष्टि है, आपका जो जीवन जीने का नज़रिया है, जीवन को देखने का नज़रिया है, वो कहाँ से आता है? आपकी आत्मा से आता है, आपके प्योर वर्जन से आता है। तो ये एक व्यक्ति विशेष नहीं है, पर ये एक ऊर्जा है जो फॉर्मलेस है, जो हम सब में वास करती है और हम सब उसमें टैप इन कर सकते हैं। कोई किसी की एक पर्सनल जायदाद नहीं है वो सुंदरम एनर्जी।
जी, तो आ, क्या ये कोई हाई सोल है? माने होती तो सभी सोल्स एक हाई स्पेस में है, पर क्या ये, मतलब मैं इनको एक समझने की कोशिश कर रही हूँ।
जी जी, कोशिश कर रहे हैं।
जी।
जी देखिए, जैसे आपका फिजिकल बॉडी और आपका सोल, आपका सोल एक एक्सपैंडेड कॉन्शियसनेस है और आपकी जो बॉडी है उस कॉन्शियसनेस से ऑपरेट करती है। उसको चाहे आप कह लीजिए कि वो बीस परसेंट पे ऑपरेट कर रही है, जो उसकी स्ट्रेंथ है, सोल की जो स्ट्रेंथ है उसके बीस परसेंट पे, तीस परसेंट पे या किसी भी प्रोपोर्शन में ऑपरेट करती है।
ठीक उसी प्रकार से हम सबके पास ये जो सोल होती है, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि हमारी जो सोल है हमारे लिए एक पेरेंट का काम करती है, क्योंकि हम अपनी सोल से अपनी बॉडी को जन्म देते हैं। यही पेरेंट सोल हम इसे सुंदरम कहते हैं। It is like an over self of me, या आप कह सकते हैं जैसे धरती पर आपको माता पिता जन्म देते हैं, ठीक उसी प्रकार से आत्मा के स्तर पर आपको आत्मा जो जन्म देती है हम उसे पेरेंट सोल कहते हैं। तो आप सुंदरम को एक पेरेंट सोल की तरह ले सकते हैं। जैसे मेरी जो सोल है अपने आप को आइडेंटिफाई करती है इस नाम से, सुंदरम। आपकी जो सोल होती है वो आपको किसी भी और नाम से आइडेंटिफाई करवा सकती है, पर एसेंस दोनों का सेम है। जो लर्निंग है, जो जीवन देखने का तरीका है, वो एलिवेटेड स्पेस जो है, जो लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस है, वो सेम है। हाँ, ये डिपेंड करता है कि आपने कितना अपना पर्सनल काम किया है, आप कितना रेडी हैं उस हायर स्पेस में जाने के लिए। जैसे एक गुब्बारा उतनी ही हवा अपने अंदर भर सकता है जिसकी उसमें क्षमता है, you know. पर अगर आप गुब्बारे को फुलाएं, फिर आप उसे थोड़ा ढीला छोड़ दें, फिर से फुलाएं, फिर ढीला छोड़ दें, तो उसकी जो एबिलिटी है हवा भरने की उसके अंदर बढ़ती जाएगी। ठीक उसी प्रकार से जब आप अपने ऊपर कॉन्स्टेंटली काम करते जाते हैं तो आप हायर एनर्जीज के प्रति ओपन हो जाते हैं। तो अपनी सोल से उसी प्रकार से आप कनेक्ट कर सकते हैं।
तो मने सुंदरम आपकी पेरेंट सोल हैं, तो ये आपका कांटेक्ट कैसे हुआ, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे।
जी। <laughs> देखिए, ये कांटेक्ट तो हमेशा था, है ना। ये at the back of our life, in our own being, ये चलता ही चलता है, ये चलता ही रहता है। बिकॉज हमारी डूइंग बीइंग से इंस्पायर्ड होती है। अगर बीइंग नहीं होगी तो डूइंग भी नहीं होगी। तो ये तो हमेशा था ही। पर हाँ, ये मैं कह सकता हूँ कि once I was with my teacher doctor Newton Kondaveti, तो वो मेरे ऊपर एक सेशन कर रहे थे, एल बी एल सेशन था, लाइफ बिटवीन लाइफ सेशंस था। उस सेशन के दौरान इस एनर्जी का ज़्यादा जो कनेक्शन था मुझे उस समय बना। फिर जब वो बन गया, फिर धीरे धीरे मैं इसको अपने आप ही स्ट्रेंथन करता गया, जैसे जैसे मुझे गाइडेंस आती गई। आई थिंक उस गाइडेंस के साथ जैसे जैसे ये मेरा स्ट्रेंथन होता गया तो ज़्यादा कनेक्शन बन गया, और कनेक्शन बनने के बाद जो मैसेजेस थे वो बड़े क्लियर होने लगे, और फिर उन मैसेजेस को हमने एक बुक के रूप में you know प्रस्तुत किया। बिकॉज मेरे को कहीं लगता था कि बुक लिखना मेरे लिए नहीं है, मैं नहीं कर सकता। पर जब ये होने लगा तो मुझे लगा कि हाँ, वो रेडीनेस अपने आप अंदर से आई, and I think the result is in our hands.
हम्म, जी। तो ये बताइए कि जैसे पर्पल कलर का आपका कवर पेज है, purple is considered to be a very सुपीरियर काइंड ऑफ, सुपीरियर नहीं बोलेंगे तो मान लीजिए एक एलिवेटेड, हाँ, स्पिरिचुअल कलर।
स्पिरिचुअल या या या
तो क्या गोल्डन एंड स्पिरिचुअल, क्या इसका कुछ मीनिंग है ये इलस्ट्रेशन का, इन कलर्स का?
जी, ये विजन एक्चुअली सुंदरम की पूरी एसेंस को एक्सप्लेन करती है, है ना। तो यूजुअली जैसे आपने ये कलर की बात करी है, पर्पल इज स्पिरिचुअलिटी या एलिवेटेड कॉन्शियसनेस, गोल्डन उसका भी एक एलिवेटेड स्पेस है, पर्पल का भी एक और एलिवेटेड स्पेस है। और जब हम इसके कवर को देखते हैं तो हम देखते हैं एक लोटस है, लोटस एक मड में से निकल रहा है, पर लोटस को मड से क्या कनेक्ट करता है? एक हाथ कनेक्ट करता है। तो ये हाथ और कुछ नहीं है, ये हमारा देखने का तरीका है। It is like the eye of Sundaram. हाथ जो है वो सुंदरम की दृष्टि है, और ये दृष्टि का मतलब यानी कि आप लोटस और मड को कैसे कनेक्ट करते हैं, किस दृष्टि से कनेक्ट करते हैं। क्योंकि कई लोग, जैसे मैंने कहा, लोटस को अलग देखेंगे कि ये सुंदर है, कीचड़ को अलग देखेंगे, स्पिरिचुअल को अलग देखेंगे, फिजिकल को अलग देखेंगे, गुड को अलग देखेंगे, बैड को अलग देखेंगे, लाइट को अलग से देखेंगे, डार्कनेस को अलग से देखेंगे। तो अच्छे एस्पेक्ट्स तो हम बहुत खुशी से you know accept करते हैं, क्योंकि हमें उनको, हमें उनमें एक सत्व एलिमेंट दिखता है। पर जो तमस एलिमेंट होता है या रजस एलिमेंट होता है, हम उनसे ज़्यादा दूर भागते हैं। पर प्रॉब्लम उन एलिमेंट्स में नहीं है, प्रॉब्लम है हमारे देखने में। तो अगर आपका देखना, आपकी जो दिव्य दृष्टि है, अगर आप उस स्पेस से देखेंगे तो आपको इन दोनों में कोई अंतर ही नहीं दिखेगा। तो यही ये जो हमारा कवर है इस चीज़ को एक्सप्लेन करता है।
जी। Sundaram speak conversations to awaken your soul's wisdom.
जी।
तो क्या हमारी सोल के पास भी विजडम रहती है या हम हमारे पास ही आती है? हाँ, नॉर्मली हमको लगता है कि हम सीख रहे हैं या हमारी सोल भी साथ साथ में ग्रो कर रही है। माने इस, इसको थोड़ा डिकोड कीजिए।
जी, सोल को कुछ भी सीखना नहीं है एज सच। सोल, जैसे हम हमारे वेद कहते हैं, ओम पूर्णमद पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। तो वो हमारे पूर्ण एलिमेंट की बात करते हैं कि हम कंप्लीट हैं, हमारी जो एसेंस है कंप्लीट है, हमारी सोल भी कंप्लीट है, उसको कुछ पाना नहीं है, उसको कुछ खोना नहीं है, वो है, पर वो पाने और खोने का एक्सपीरियंस लेती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे भगवान कृष्ण है, ही वॉज बॉर्न एनलाइटेंड। मैं ये कह सकता हूँ कि वो जब पैदा हुए थे उनको अपने बारे में जानकारी थी कि वो आत्मबोधि थे जैसे वो पैदा हुए, पर उन्होंने लाइफ की सारी सिचुएशंस को फेस किया।
तो उनको कुछ चाहिए नहीं था, कुछ पाना नहीं था, पर लाइफ की हर सिचुएशन से वो गुजरे। क्योंकि आत्मा क्या चाहती है, आत्मा का मेन मोटिव क्या होता है, एक्सपीरियंस लेना। क्योंकि एक्सपीरियंस लेगी तभी उसे एक सेंस ऑफ फुलफिलमेंट जो होती है हमारे अंदर ग्रो करती है। आत्मा का सिर्फ यही काम है कि हम एक्सपीरियंस लें, अनुभव लें और उस चीज़ से आगे गुजर जाएं। हम उस एक्सपीरियंस को क्या करते हैं, हम उसे दो हिस्सों में बांट देते हैं, जैसे डुअलिटी में देखते हैं हम उसे, अच्छा है बुरा है। जब हम अच्छे बुरे में ज़्यादा घुस जाते हैं तो क्या होता है, फिर हमें प्रॉब्लम्स आती हैं। पर आत्मा के लिए ये दोनों चीज़ें सिमिलर है। बहुत बार लोग हमें ये क्वेश्चन करते हैं जब हम रीइंकार्नेशन की जैसे बात करते हैं कि अगर हम कहते हैं कि आत्मा अपनी मर्जी से सारी चीज़ें लेती है तो क्यों वो जन्म लेगी एक भिखारी बन के, राजा बन के क्यों नहीं जन्म लेती? तो आत्मा के लिए ये मैटर नहीं करता कि मैं रिच लाइफ ले रही हूँ या पुअर लाइफ ले रही हूँ। आत्मा के लिए ये मैटर करता है कि किस सिचुएशन में मैं सबसे ज़्यादा सीख रही हूँ, क्योंकि उसी को सीख के ही उसके अंदर फुलफिलमेंट है, जो पूर्ण तत्व है, उसका जो एक्सपीरियंस है वो अंदर से उभरेगा।
जी, आपने बहुत वैलिड पॉइंट रेज किया, क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि अरे कोई क्यों चूज़ करेगा ना कि मुझे कैंसर हो, मुझे एड्स हो, इतनी तकलीफ़ें हो, इतनी गरीबी हो।
जी,
तो दैट इज़ बिकॉज़ आत्मा को केवल अनुभव चाहिए।
अनुभव चाहिए।
हम वो हम हमारे ऊपर है कि हम उसको, हम कहते हैं बुरा है, अच्छा है, सब बड़ा बेचारा हो गया, लेकिन आत्मा के लिए तो कुछ ऐसा है नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल,
आत्मा just wants that experience, all kinds of experience.
experience, Yes, उसको आदमी भी बनना है, उसको औरत भी बनना है, उसको पत्थर भी बनना है, उसको पौधा भी बनना है, उसको जानवर भी बनना है, उसको हर तरह का, हाँ, भगवान भी बनना है।
भगवान भी बनना है। <laughs> हम्म,
भगवान तो है ही वो ना, पर उसको बाकी ये सब सब तरह के मास्क उसको पहनने ही पहनने हैं।
यस। ये सवाल जो हमने भी जो मैं हमने भी डिस्कशन की, ये बहुत काफ़ी लोगों के प्रश्न आते हैं, क्यों चूज़ करेंगे हम?
जी। <laughs>
क्योंकि आपकी लाइफ में आपको सिर्फ प्रॉब्लम्स दिखाई देती हैं, तो आपको लगता है हम क्यों चूज़ करेंगे, हम पागल थे।
जी जी जी
<laughs> तो ये डेफिनेटली हमको आत्मा के पर्सपेक्टिव से चीज़ को देखना है और चीज़ को हम्म, समझना है।
जी। देखिए, हाँ, और ये, हाँ, ये आत्मा का पर्सपेक्टिव भी इस बॉडी में रहकर ही ग्रो हो सकता है। जैसे हम रामकृष्ण परमहंस की बात करें, उनको अपनी लाइफ में थ्रोट कैंसर था और लोग उनको कहते थे कि तुम इतने लोगों के लिए काली माँ से इतना कुछ मांगते हो, तो अपने लिए क्यों नहीं मांगते हो? पर उनका हमेशा यही था कि ये मेरी बॉडी से जुड़ा हुआ है, मैं बॉडी नहीं हूँ।
मैं वो हूँ जिसने बॉडी पहनी है। तो जब हम इतना कनेक्टेड अपनी सोल कॉन्शियसनेस से होते हैं तो क्या होता है, हमें लाइफ के एक्सपीरियंसेस वैसे हिट नहीं करते जैसे एक नॉर्मल स्पेस में हमें हिट करते रहते हैं, क्योंकि आए दिन कोई सिचुएशन हुई, हमारा पारा यहाँ, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, ऐसे चलता है। पर जब हम अपने आप को जानना शुरू करते हैं तो ये वेव्स हमें तंग ऐसे नहीं करती, हम एक स्टेबल स्पेस में जा सकते हैं। और यही स्टेबिलिटी हमें सुंदरम बताते हैं कि जब आपका देखने का नज़रिया, उस कैंसर को देखने का नज़रिया बदल गया तो सब कुछ बदल गया।
नज़र बदली, नज़ारे बदले।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हितेश जी, हम सुंदर की बात कर रहे हैं, सुंदरम की बात कर रहे हैं, तो इसका हम कर्मों से क्या रिलेशन सोच सकते हैं? क्योंकि कर्म तो हम कहते हैं, हमारे पंजाबी में कहावत है, एदे कर्म बड़े माड़े ने, कि वो सफ़र कर रहा है तो इसके कर्म शायद बहुत बुरे रहे हैं, तो लोग बेचारे की दृष्टि से देखते हैं।
जी।
आप इसके बारे में कुछ प्रकाश डालिए।
जी, तो देखिए, कर्म यूजुअली हमारे, जैसे हम कहते हैं कि कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशन होता है कि जो आप बोओगे वो आपके जीवन में वैसे ही पनपेगा। पर यहाँ पे जब हम सुंदरम के साथ इस कॉन्वर्सेशन में जब मैं you know मैंने अंडरस्टैंड किया तो सुंदरम मुझे दो कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे बताता है, और वो है कि व्हाट हैव यू हेल्ड, कि आपने अपने अंदर क्या रोक के रखा है, and what have you freed, आपने अपने अंदर से क्या फ्री करा हुआ है। तो इन दोनों का बैलेंस ही हमें कार्मिक you know energy के बारे में बताता है। जैसे फॉर एग्जांपल, हम ज़्यादातर सोचते हैं कि जब कोई व्यक्ति बुरे काम करता है, अच्छे काम नहीं करता है, लोगों को पीड़ा देता है, दुख देता है, वॉयलेंस क्रिएट करता है सोसाइटी में, तो उसके बुरे कर्म बनते हैं। पर अगर मैं आपको कहूँ कि आपके अच्छे कर्म भी आपको बांध सकते हैं, उस कार्मिक एनर्जी में बांध के रख सकते हैं, तो हम ज़्यादातर इस पे विश्वास नहीं करते, है ना। ऐसा क्यों? क्योंकि प्रॉब्लम यहाँ पे एक्ट्स में नहीं है कि कोई अच्छा काम कर रहा है, कोई बुरा काम कर रहा है। कंसर्न है हम किससे आइडेंटिफाई करते हैं। जैसे कोई व्यक्ति अगर कोई काम करता है, बहुत सेवा करता है, गाय गायों की सेवा करता है, भूखों को खाना खिलाता है, शेल्टर होम्स हैं और बहुत सारी चीज़ें जो अपने लाइफ में करता है, और अगर वो इस चीज़ से आइडेंटिफाई करता है कि मैं इतना अच्छा काम करता हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ, तो ये आइडेंटिटी उसे कार्मिक बंधन में बांधेगी ही, भले ही वो काम अच्छे कर रहा है। तो अगर हम कार्मिक एनर्जी से क्लियर होना चाहते हैं, इससे बाहर निकलना चाहते हैं, तो हमें ज़्यादा चीज़ें फ्री करके चलना चाहिए। Don't hold anything to you, because अगर आप ज़्यादा चीज़ें पकड़ के रखोगे, चाहे वो आपके अच्छे हैं चाहे वो आपके बुरे हैं, तो वो आपका कार्मिक एनर्जी बनाएंगे ही।
अच्छा भी तेरा बुरा भी तेरा।
बुरा भी तेरा, वो सब कुछ उसका है, बट ऐसे नहीं कर सकते।
<laughs> एक्चुअली
इसमें भी एक लूप है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि अगर मैं बुरे काम करूं तो वो कहते हैं कि हाँ ये तो भगवान। ये अंडरस्टैंडिंग समझने के लिए हमें अपने अंदर उतरना बहुत ज़रूरी है कि जब हम बात करते हैं कि वो सब उसका है, ये कहने में बहुत आसान है पर इसको एक्सपीरियंस करना बहुत एक बहुत सटल स्पेस से आता है, और यही हमारी एक रिफाइनमेंट, हमारी स्पिरिचुअल रिफाइनमेंट को शो करता है। तो अगर हम सब काम उसकी इंस्पिरेशन से करें, मैं ये शब्द बहुत यूज़ करता हूँ कि इंस्पिरेशन, कि अगर मैं बोल भी रहा हूँ, मैं किसकी इंस्पिरेशन से बोल रहा हूँ, मेरी जो अगर जीभ चल रही है तो किसकी इंस्पिरेशन से चल रही है, आप अगर सुन रहे हो तो किसकी इंस्पिरेशन से सुन रहे हो, वो इंस्पिरेशन इसका मेन सेंटर है, और वही इंस्पिरेशन हम हम सबको चलाती है, आगे बढ़ाती है। और जब हम बार बार हर कॉन्वर्सेशंस में, हर इंटरेक्शंस में, लाइफ के हर एक्सपीरियंसेस में बार बार उस सेंटर में आते रहते हैं, तो हम karmic energy क्रिएट ही नहीं करते हैं। फिर then karma becomes no karma.
मतलब क्या ये पॉसिबल है कि हम नो Karma की स्पेस में उतर जाएं, उतर सकते हैं हम?
बिल्कुल, बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं।
क्या क्या प्रोसेस है?
रमण महर्षि, रमणा महर्षि को जब वो छोटे थे, उनको एकदम से एक बार डर आया कि मेरी आज मृत्यु होने वाली है। कोई बुखार नहीं था, कुछ भी नहीं था। तो वो लेट गए और उन्होंने एक्टिंग करना शुरू किया कि मेरे को मृत्यु आ रही है, कि जैसे हाथ टेढ़े कर लिए और अपने आप को पूरा ऐसे खाली छोड़ दिया। पर जब उस चीज़ में वो गए और धीरे धीरे उन्होंने देखा कि फॉर एग्जाम्पल ये सारी चीज़ें शट हो रही है, मेरी बॉडी शट हो रही है, मेरा ये you know बोलना शट हो रहा है, मेरी मूवमेंट शट हो रही है, पर एक चीज़ थी जो हमेशा जगी रही और मैं वो हूँ, मैं वो अवेयरनेस हूँ जो कभी भी मरेगी नहीं, जो थी, है और रहेगी। तो जब उस चीज़ पे उनका फोकस जाने लगा, उस एक्सपीरियंस ने उनकी लाइफ की दिशा बदल दी। तो जब हम हर काम उस अवेयरनेस से करते हैं, कर भले ही मेरे मीडियम से हो रहा है, मैं मेरी ये बॉडी कर रही है, पर वास्तव में उसकी इंस्पिरेशन से हो रहा है। अब जब उसकी इंस्पिरेशन से होगा तो आपका कर्म कैसे बनेगा? कर्म तो उसके पास जाएगा, है ना। कर्म हमारा तब बनता है जब हम कहते हैं मैं मैं करने वाला हूँ, मैं पढ़ने वाला हूँ, मैं लिखने वाला हूँ, मैं सब कुछ, सबका पालन पोषण करने वाला हूँ, मैं अपनी फैमिली में अर्न करके लेके आता हूँ और मेरा खाना दिया हुआ सब खाते हैं। This is ego.
पर जब हम ये रखते हैं कि सब अपने अपनी इंस्पिरेशन उससे ले रहे हैं और जो जिसके लिए इंस्पिरेशन उसने लिखी है, उसने बनाई है, वो जस्ट चल रही है, you are just a medium, तो आप karmic energy से बहुत दूर चले जाते हैं।
जी, तो माने कि मार्ग है जो भगवान श्री कृष्ण ने हमको दिखाया कि आप कर्म कीजिए पर फल की इच्छा मत कीजिए। अच्छे कर्म, बुरे कर्म आप सौंप दीजिए एक सरेंडर भाव में आकर।
जी जी। आ, हमारी जो एलिवेशन होती है ना, जैसे कॉन्शियसनेस भी हमारी इवॉल्व करती है, समय के साथ इवॉल्व करती है। हम अपने कर्मों की भी एक पर्सपेक्टिव बना के चलते हैं। जैसे किसी लाइफ टाइम में हमारा एक पर्सपेक्टिव होगा, शायद उसी लाइफ टाइम में हमारा पर्सपेक्टिव बदल जाए या अगले किसी लाइफ टाइम में बदले। तो चार तरह के पर्सपेक्टिव्स हम बना के चलते हैं अपने कर्मों के हिसाब से। पहला जैसे हमारा पर्सपेक्टिव होता है जिसको हम कहते हैं विस्मय मुखम। विस्मय यानी कि हैरान हो जाना, सब कुछ मेरे तरफ एज अ सरप्राइज आता है।
हैरान। हम्म हम्म।
जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे किसी लव्ड वन की डेथ हो गई, it comes to me as a surprise. जब मेरे को ये सरप्राइज की तरह आता तो मेरे अंदर क्वेश्चन उठता, वाई मी, मेरे साथ ही क्यों हो रहा है? तो ये फर्स्ट पर्सपेक्टिव है। इस इस तरह से हम शुरू करते हैं, इस तरह से हम जीना शुरू करते हैं, क्योंकि हमें लगता है दुनिया में सारी चीज़ें बस मेरे को ही दुख दे रही हैं, you know, poor me, victim me. हम विक्टिम कॉन्शियसनेस में अपनी karmic energy को रखते हैं और जब हम इस स्पेस से अपने पर्सपेक्टिव को चलाते हैं तो लाइफ में ऐसे एक्सपीरियंसेस हम रिपीट करते रहते हैं, है ना। पर अगर इस जन्म में हम किसी का हाथ पकड़ लें, थोड़ा कोई इवॉल्व बीइंग हो जो हमें इस चीज़ को थोड़ा सा बेहतर करने के लिए हेल्प करे, वो भी आपकी विलिंगनेस है, आप पकड़ने के लिए तैयार हैं या नहीं, नहीं तो आप अगले जन्म में। तो विस्मय मुखम से फिर हम अगले मुख में चले जाते हैं जिसको हम कहते हैं द्वंद्व मुखम। द्वंद्व यानी कि टू, डुअलिटी।
डुअलिटी। हम्म।
द्वंद्व का बताता है कि cause has an effect. Cause और इफेक्ट का ये दोनों का रिलेशनशिप इकट्ठे चलता है। तो जैसे एक गाय है और एक गाय का बच्चा है, अगर हम गाय को गाय के बच्चे से दूर ले जाते हैं, थोड़े समय में आप देखेंगे बच्चा अपने आप ही गाय के पास पहुंच जाएगा। आप कहीं भी गाय को लेके जाएंगे, गाय के पास वो अपने आप ही पहुंच जाएगा। तो हमारे कॉज एंड इफेक्ट भी ऐसे ही होते हैं। गाय क्या है, कॉज है, बच्चा क्या है, अफेक्ट है। तो कॉज एंड इफेक्ट आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें कि हम इनको दूर ले जाएंगे, पर वो एक दूसरे के साथ जुड़ ही जाएंगे। तो जब हमारा karmic energy का ये पर्सपेक्टिव बनता है, तो जैसे फर्स्ट पर्सपेक्टिव में मैंने बात करी कि मेरे किसी लव्ड वन की मृत्यु हो गई और मुझे शौक लगा, मैं यहीं पे ही वाई मी वाई मी करता रहूँगा और पेन में चलता रहूँगा। पर इस पर्सपेक्टिव में क्या होगा, जब उनकी मृत्यु हुई तो मेरे को कहीं ना कहीं ये समझ आएगा कि They decided it, या ये अफेक्ट आया है तो इसका कारण भी कहीं ना कहीं उनके पास ही था। कारण और प्रभाव दोनों साथ साथ चलते हैं, है ना। पर यहाँ पे एक चीज़ और रहेगी मुझे, जैसे आपने कहा कि कर्मों को भुगतना पड़ता है, इसके कर्म अच्छे नहीं हैं, क्योंकि कर्मों को हमेशा हम एक पनिशमेंट से देखते हैं। एक पनिशमेंट है कि ऊपर कोई छड़ी लेके बैठा है और हमें मार मार के कर्मों को भुगतने के लिए बना रहा है। पर वास्तव में Karma एक फीडबैक सिस्टम है। जैसे आप गाड़ी चलाते हैं, आपको गाड़ी अगर राइट की तरफ टर्न करनी होती है, आप क्या करते हैं, सीधे थोड़ी टर्न कर लेते हैं। आप रेयर व्यू में देखते हैं कि पीछे कोई आ तो नहीं रहा है, नहीं आ रहा तो मैं गाड़ी मोड़ लेता हूँ, अगर आ रहा है तो मैं वेट करता हूँ उनके जाने का, फिर अपने हिसाब से चला कर आगे चले जाता हूँ। ठीक उसी प्रकार से हमारी karmic energy ये रेयर व्यू की तरह है, फीडबैक सिस्टम की तरह है, जो हमें हेल्प करती है अपने आप को अंडरस्टैंड करने के लिए। हमें ये बताती है कि cause follows the effect, and ये दोनों जब साथ चलते हैं तो हमें इसको पनिशमेंट की तरह नहीं देखना चाहिए, हमें सिर्फ इसे एक एक्सपीरियंस की तरह देखना चाहिए। तो जब द्वंद्व मुखम में हम कॉज एंड इफेक्ट सीख जाते हैं, फिर हम तीसरे पर्सपेक्टिव में आते हैं, जिसमें हम Karma को एक तीसरे पर्सपेक्टिव से देखना शुरू करते हैं। इसको हम कहते हैं अंतर्मुखम। अंतर्मुखम यानी कि अब मुझे कॉज एंड इफेक्ट का कोई भी आंसर बाहर से नहीं समझ आएगा। अगर मैं कहूँ कि you know अगर एक डॉटर इन लॉ कहती है कि मेरी मदर इन लॉ बड़ा मुझे परेशान करती हैं, why does she do that, है ना, अगर उसका वो बाहर से आंसर ढूंढने की कोशिश करेगी तो वो सिर्फ अपनी मदर इन लॉ की कंप्लेंट्स ही देखती रहेगी, है ना। पर तीसरे पर्सपेक्टिव में क्या होता है, आप बाहर कंप्लेंट को फिक्स करने की बजाय आप अपने अंदर उतरते हो। आप अपने अंदर उतर के क्या करते हो, what in me created this. आप ये देखते हो कि मेरे अंदर ऐसा क्या है जिसके कारण मैंने इनको as a mother in law attract किया है। तो इस, इसका एलिवेशन और हो जाएगा, आपको एक अंडरस्टैंडिंग समझ आएगी, आपको ये समझ आएगा कि लाइफ का एक बिगर व्यू है, आपको ये समझ आने लगेगा कि अगर मैंने उनको अपनी लाइफ में अट्रैक्ट किया है, मैनिफेस्ट किया है, तो मुझे कुछ सीखना है, इसीलिए मैंने उनको अट्रैक्ट किया है। अब फिर यहाँ पे भी हमारी you know यहाँ पे एवोल्यूशन हमारा ख़त्म नहीं होता कर्म का। फिर हमारा चौथा एवोल्यूशन, चौथा पर्सपेक्टिव हमारा कर्मों को देखने का शुरू होता है, और वो है केवलम मुखम। केवलम मुखम यानी कि ओनली वन, वन मुख, देयर इज नो अदर मुख, कोई और दूसरा चेहरा है ही नहीं। यहाँ पे क्या है, neither there is cause nor there is an effect, there is everything as an inspiration, कि ना कोई कारण है ना कोई प्रभाव है, सब कुछ एक ग्रेस की तरह लिया जाता है, जो मिले प्रसाद।
जो जीना है प्रसाद, है ना। तो हम जब उस प्रसाद को, एक उस कृपा को, उस ग्रेस को जीते हैं अपनी लाइफ में, तो हम कर्मों से बहुत ऊपर चले जाते हैं। जब मैं लाइट और डार्क लाइफ के एक्सपीरियंसेस को, मेरा एक अंधेरे का पक्ष है, मेरा एक उजियारे का पक्ष है, जब मैं दोनों को बराबर लेना शुरू कर देता हूँ तो हमारी लाइफ बदलने लगती है। हम बहुत सारे लोगों की स्पिरिचुअलिटी की बात करते हैं, मैं अपनी बात करूँ, किस चीज़ ने मुझे सबसे ज़्यादा पोक किया यहाँ पे अपनी स्पिरिचुअलिटी में इवॉल्व होने के लिए? मेरा अंधेरे का पक्ष। तो वही अंधेरे का पक्ष, जैसे बीज, एक बीज को अगर बोना है हमें तो उसको पहले अंधेरे में उतरना पड़ता है, वहीं पे वो स्प्राउट होगा, फिर उसमें से लाइट वो लेने के लिए तैयार होगा। ठीक उसी प्रकार से अगर हमें लाइफ में एक्सपीरियंसेस करने हैं, लाइफ में अपने आप को ग्रो करना है, हमें एक डार्क नाइट से जाना पड़ता है, और उस डार्क नाइट के बाद हमारा जो पोटेंशियल रेज होता है उसके तो कहने ही क्या। तो ये सबकी लाइफ में आता है। तो सिर्फ यही है कि हमें कंप्लेंट नहीं करना किसी चीज़ पे, ब्लेम नहीं करना, और जो आया है उसको हम अपना बेस्ट दें, यही हमें लाइफ में अपनी तरफ अपना फोकस रखना चाहिए।
तो हितेश जी, ऐसा लोग बोलते हैं कि कहना बहुत आसान है कि आपकी इतनी बुरी मदर इन लॉ है, इतनी बुरी डॉटर इन लॉ है, इतना चैलेंजेस है आपकी फैमिली लाइफ में कि आपके लिए कहना बहुत आसान है। तो इसका हम क्या, इसको कैसे समझें?
जी देखिए, ये शब्द हमारे अंदर तब आते हैं कि कहना बहुत आसान है जब हम अपने लेसन को आज ही कंप्लीट करना चाहते हैं। इसमें प्रॉब्लम लेसन में नहीं है या जीवन की परिस्थिति में नहीं है, हमारा प्रॉब्लम है हमारी पेशेंस में, कि हम बड़े अधीर हैं कि मैं इतना अभ्यास नहीं कर सकता, मैं इतनी बार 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 उन चीज़ों को रिपीट नहीं कर सकता। पर अभ्यास के बिना कैसे होगा सब कुछ? अभ्यास के लिए ही तो हमने जन्म लिया है। हमने जो पिछले जन्म में किया उसको इम्प्रोवाइज़ करने के लिए ही तो हमने इस नए शरीर को लिया है। तो अभ्यास ही तो करने आए हैं हम यहाँ पे। लाइफ का हर एक्सपीरियंस हमें अभ्यास कराएगा, पर जब हम अभ्यास को छोड़ के हमें लगता है कि बस मैं और नहीं कर सकता, और हमें लगता है कि ये तो सब कहने की बातें हैं, कर नहीं सकता है। क्यों ऐसे लगता है? क्योंकि हम रेडी नहीं है, विलिंग नहीं है एक्ट करने के लिए उस विजडम से। आप गिर गए, कोई बात नहीं, फिर उठिए, फिर चलिए, फिर गिर गए, फिर उठिए, फिर चलिए। तो इसी तरह का एवोल्यूशन हम सबके साथ रहा है, मेरे और आपके साथ नहीं, भगवान विष्णु के साथ भी ऐसी ही चीज़ें एक्सपीरियंस हुई हैं, है ना। पहले उनका जो अवतार था, पहले मत्स्य था, फिर कूर्म आया, है ना। कूर्म से फिर धीरे धीरे वराह, वराह फिर नरसिम्हा, फिर उसके बाद हमारे वामन अवतार, वामन के बाद परशुराम, फिर श्री राम, फिर श्री कृष्ण, फिर भगवान बुद्ध और आगे आने वाला कल्कि।
हमारा
तो ये कांस्टेंट एवोल्यूशन हम सबके लिए बना है।
तो एक समय पे जाकर हम ये नहीं कह सकते कि मैं अपना एवोल्यूशन स्टॉप कर दूं। आप फिजिकली तो स्टॉप करना चाहते हैं, ये क्वेश्चन भी जो है हमारा फिजिकली आता है कि मैं कितना करूं, या ये कहना बहुत आसान है, करना बहुत मुश्किल है। सोल के लिए कुछ भी करना मुश्किल नहीं है, आपकी आत्मा के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, क्योंकि वो एक्सपीरियंस भी आत्मा ही है। जिस चीज़ से आप बने हो, जिस चेतना से आप बने हो, उसी एक्सपीरियंस, उसी चेतना से वो एक्सपीरियंस भी बना है। तो सिर्फ अभ्यास, अभ्यास, अभ्यास। इस लाइफ टाइम में भी जितने लाइफ टाइम हम ले, हमें बस इसी चीज़ पे फोकस रखना चाहिए। फिर आप जानेंगे भी नहीं कि कैसे चुपचाप ये धीरे धीरे ये ग्रेस, ये परफेक्शन हमारे अंदर धीरे धीरे उतरने लगेगी। आप मिस्टेक्स भी करेंगे, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मिस्टेक्स नहीं करेंगे, पर मिस्टेक्स को एक क्रिटिसिज्म की तरह देखना, वो आपका नज़रिया बदलने लगेगा। आप उसको भी एक लर्नर्स एटीट्यूड की तरह लेंगे कि हम को लर्नर्स हैं, सबको ही गलती कर सकता है, and it is okay to make mistakes.
Beginners attitude जिसको बोलते हैं।
Beginners mind, yes.
हम्म जी, सो दैट मीन्स कि आपको चैलेंजेस आएंगे and you have to maintain patience, और ये भी कि आप उसको क्रिटिसाइज ना करें, जज ना करें। So that I think that also requires a lot of patience,
Hmm, yes, patience and perseverant.
perseverance.
आपका परसिवरेंट एफर्ट ज़रूर होना चाहिए। आप करते रहें अपना काम, आप अपना बेस्ट दें। सुबह उठें, आज मैं अपना बेस्ट दूंगा।
तो ये क्वेश्चन आता है कि कुछ लोग डोमेस्टिक वायलेंस के शिकार होते हैं, सम विमेन पर्टिकुलरली, उनके पार्टनर्स, हस्बैंड्स उन पर हाथ उठाते हैं।
जी।
तो वो कहते हैं कि ऐसा प्रश्न मुझसे भी पूछा गया है कि आप क्या ये कहना चाहते हैं कि हम चुपचाप बर्दाश्त करते रहें?
जी। जी, तो देखिए एक्शंस यहाँ पे डिसाइडेड नहीं है। अ, जैसे हमारा Soul Plan है, हम सब ने जैसे एक पिक्चर होती है, पिक्चर का पहले एक स्क्रिप्ट बनता है, हम भी इस पिक्चर को जब जीने के लिए धरती पर आते हैं, पहले एक स्क्रिप्ट बनाते हैं। अब वो स्क्रिप्ट में हमारी चीज़ें डिसाइडेड होती हैं, हमारी इंसिडेंट्स डिसाइडेड होती हैं। जैसे it is pre planned but it is not predestined, दोनों में अंतर होता है। प्री प्लान्ड क्या है कि मेरे पास ऐसी मदर इन लॉ आएगी या मेरे को ऐसा हस्बैंड मिलेगा जो मेरे ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस करेगा, ये प्री प्लान्ड है। पर उससे मैं क्या करता हूँ ये नहीं डिसाइडेड है, ये डेस्टिन्ड नहीं है। तो आप रहकर यहाँ पर क्या करते हैं? फॉर एग्जाम्पल आप ब्लेम करते हैं, आप कहते हैं कि हाय मेरी किस्मत, मैं तो कुछ नहीं कर सकती, मेरे को माँ बाप ने पढ़ाया भी नहीं, मैं अपना खुद कमा भी नहीं सकती, मेरे में इतनी शक्ति ही नहीं है, है ना, मेरा तो जीवन यही है, मैं तो बच्चों के लिए इस शादी में रुकी हुई हूँ, नो, ऐसे यूजली हम कहते हैं। पर इसके अलावा हमारा दूसरा पर्सपेक्टिव भी है कि अगर ये व्यक्ति मुझे ऐसा सिखा रहा है या मेरे लिए ऐसा कर रहा है, मैं अपने लिए कैसे स्टैंड कर सकती हूँ।
यस,
कैसे मैं अपने आप को एम्पावर कर सकती हूँ, कैसे मैं अपने आप को इवॉल्व कर सकती हूँ। और उस सिचुएशन में क्या होता है, आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा, डिस्कम्फर्ट आएगा। यूजुअली लोग क्या करते हैं, इससे डिस्कम्फर्ट से डरते हैं, क्योंकि हमें लगता है इस चीज़ में इतना सारा चेंजेस होगा तो मैं फियर नहीं ले सकता, you know, इस तरह का डर मैं जी नहीं सकूँगा। पर अगर ये सिचुएशन आई है तो आप वो सीखो ना जो आपको सीखना है, आप उस पर फोकस करो। और सीखना क्या है, आप अपने आप को सशक्त बनाएं, तभी आपका प्लान, जो आपका Soul Plan है, वो पूरा मतलब कि सक्सेसफुल होगा। क्योंकि आपके Soul Plan में दोनों ऑप्शंस पॉसिबिलिटीज़ निकलती हैं। एक जहाँ पे आप एक दुख भरे माहौल में चले जाएं, कंप्लेनिंग जोन में चले जाएं, अगर अभी नहीं जागे कोई बात नहीं, आप अगले लाइफ टाइम में जाग जाना, जब जागो तभी सवेरा। पर अगर आप रेडी हो और आप चाहते हो अभी जगना, तो आपको पूछना चाहिए कि क्यों, ऐसा क्यों। और मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ, क्योंकि आ, हम बहुत सारी रिसर्च करते हैं, because you know I am a past life regression therapist, तो हम बहुत सारी रिसर्च लोगों के पैटर्न्स पे भी करते हैं। ऐसे पैटर्न्स जहाँ पे हम देखते हैं कि मैरिटल डिस्कॉर्ड्स हैं लोगों में, कि लोग एक छत के नीचे हस्बैंड वाइफ रहते हैं और उनमें बहुत छत्तीस का आंकड़ा चलता है। तो यूजुअली हम उनकी पास्ट लाइफ जो हमने रिसर्च में पाई है, क्योंकि लोग बहुत सारे after case studies of case studies we have found this, कि जैसे वो ऐसी सिचुएशन में किसी लाइफ टाइम में थे जब वो एक दूसरे से बहुत प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में थे, मतलब कि एक दूसरे को देख भी नहीं सकते थे, जैसे दो राज्यों के राजा, और इन राज्यों के राजाओं में एक दूसरे में बहुत ज़्यादा फाइट हुआ, इतना बड़ा वॉर क्रिएट हुआ, इतने सारे लोग मरे, इतने सारे रिसोर्सेज वेस्ट हुए। अब उस लाइफ टाइम में तो हम सीख नहीं पाए क्योंकि संधि नहीं हुई, हमें अंडरस्टैंडिंग नहीं आई। इस लाइफ टाइम में अब आप एक ही छत के नीचे आए हो। पहले तो हमारी छतें अलग थी, पर अब इस लाइफ टाइम में आप एक ही छत के नीचे आए हो ताकि आप इसे रिजॉल्व कर पाओ।
जी, तो माने कि कट्टर दुश्मन एक छत के नीचे आ गए।
<laughs> जी, पर इसमें भी देखिए, हम स्पिरिट प्लेन में एक और you know ये वाक्य बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और मैंने Sundram Speaks में भी मेंशन किया है, वो ये है कि people whom we have worst of relationship on the earth, they are the best of friends in the spirit plane.
Hmm.
Why best? क्योंकि उन्हीं के कारण ही आप सीख रहे हो।
हम्म।
अगर वो नहीं होंगे तो आपका जो लेसन का प्लान है, जो Soul Plan है, जो आपको सीखना है, वो भी पूरा नहीं होगा।
हम्म।
तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई डोमेस्टिक अब्यूज़ की सिचुएशन में है तो should that woman walk out?
देखिए, एक्शंस नहीं डिसाइडेड है, वो एक्शंस आप डिसाइड करते हैं जहां पे आप हैं। मैं आपके लिए एक्शन नहीं ले सकता हूँ, है ना। मैं ये कहूँगा आपको अगर रहना है रहो, नहीं रहना ना रहो, पर ये किस स्पेस से ये एक्शन आ रहा है उस पर काम करिए। बहुत बार जैसे हम देखते हैं कि लोग ब्रेकअप्स करते हैं, है ना, रिलेशनशिप्स में मूव ऑन करने का हमें लगता है कि ठीक है हमारी किसी के साथ नहीं बन रही, हम आगे मूव कर जाते हैं। हम ये भी देखते हैं जब वो किसी से मूव ऑन कर जाते हैं, आगे फिर से वैसे ही चक्कर में अटक जाते हैं। I literally know somebody who has gone through three breakups, two divorces.
Oh.
अभी तक उनका यही कहना है कि दूसरे व्यक्ति में ही दिक्कत है, पर वो ये नहीं देखते कि ये ऐसा क्यों मैं अट्रैक्ट कर रही हूँ, मैं मैं क्यों इस चीज़ को अट्रैक्ट करूँ, मेरे अंदर ऐसा क्या है।
हम्म।
क्योंकि चुंबक का दूसरा छोर भी आपके अंदर है ना, अगर एक छोर वहाँ है तो दूसरा आपके अंदर है। आपके अंदर ऐसा क्या है जो उसे अट्रैक्ट कर रहा है, आप उस पर देखिए। जब आप इस चीज़ पे काम करेंगे तो यूजुअली होता क्या है, हो सकता है जैसे दो तीन पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं। मैं आपको अगर एक एग्जाम्पल से बताऊं, A B, A wife, B husband. A बहुत सारा डोमेस्टिक वायलेंस सहती है बी से। ए ने अब इस रियलाइजेशन को लिया कि आत्मा के ज्ञान को अपना जाना, अपने पर्सपेक्टिव को बदला, और पर्सपेक्टिव को बदलना यानी कि अपने अंदर उतरना सीखना, मेडिटेट करना सीखना, अपने ऊपर काम करना शुरू किया। उसको ये समझ आया कि कॉज एंड इफेक्ट है, उसको ये समझ आया कि अगर मैंने इसको अट्रैक्ट किया है तो मुझे कुछ सीखना है, इस अंडरस्टैंडिंग पे रही। और जो भी मैलिस था उसके दिल में, जो मैल भर गया था इस व्यक्ति के प्रति, अपने पति के प्रति, उसको क्लियर करना शुरू किया। कैसे? मेडिटेट किया, ध्यान किया, अंडरस्टैंडिंग क्रिएट किया, सज्जन सांगत्य किया, है ना, किसी गाइड के अंडर काम किया। तो इस तरह से अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करना शुरू किया। अब इसकी पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती हैं? हो सकता है नंबर वन, बी भी ए को देख के बदल जाए। क्यों? क्योंकि उसको लगेगा अरे पहले तो ये मुझे बहुत ट्रिगर करती थी, अब ट्रिगर नहीं करती, अब मुझे ज़्यादा पूछती भी नहीं है कहाँ जा रहे हो कहाँ आ रहे हो, अब मुझे करने देती है, तो मैं क्यों खामखा घर में कलेश करूँ, मैं भी तो एक पीसफुल एटीट्यूड में आ सकता हूँ, let me do this also. दोनों का रिलेशनशिप बदल गया। फॉर एग्जाम्पल ये नहीं बदल रहा और ए अपना काम कंटिन्यू रखता जा रहा है, चलाता जा रहा है, कंटिन्यू रख रहा है। जब ए का जो लर्निंग है, कार्मिक लर्निंग है इस बी से खत्म हो जाएगा, तो यूनिवर्सल फोर्स इनको अपने आप ही अलग कर देगा, क्योंकि आप वो चीज़ अपने तक लेकर ही नहीं आओगे जो आपके लिए बनी ही नहीं है।
मतलब आप नेचुरली एक दूसरे के स्पेस से बाहर निकल जाओगे।
नेचुरली हाँ हाँ। इसमें मतलब ज़रूरी ये नहीं है कि उनका डिवोर्स हो, कभी ऐसा भी हो सकता है हस्बैंड की ट्रांसफ़र हो जाए किसी और सिटी में, उसको वहाँ जॉब करना पड़े और वाइफ को यहाँ घर रहना पड़े।
हम्म।
डिस्टेंस आ गया ना, तो जो रोज़ रोज़ का कलेश था एटलीस्ट वो तो फिनिश हो गया।
यस।
तो ये एनर्जीज का काम है, ये आपकी अंडरस्टैंडिंग का काम है, क्योंकि आपने लर्न किया तो दूसरे की भी एनर्जी में बदलाव आया और कुछ ना कुछ आप दोनों के डायनेमिक्स में बदलाव। फॉर एग्जाम्पल ये भी नहीं होता और दोनों की एक ही मृत्यु हो जाती है ये सारा काम करते करते, and she is still in the relationship, है ना, क्योंकि कार्मिक बैगेज बहुत बड़ा था। मे बी किसी पास्ट लाइफ में, किन्हीं पास्ट लाइफ्स में मैं कहूँगा कि बहुत सारे जन्मों का जो बैगेज था वो उन्होंने इकट्ठे करके उसको रियलाइज़ करना था। अब उनकी डेथ हो गई। अब प्लेन, स्पिरिट प्लेन्स में क्या होगा, उन्होंने सारा कुछ सीख लिया और उस व्यक्ति के प्रति दिल में कोई मैल भी नहीं है, because she is now able to see the bigger picture. उसको बिगर पिक्चर समझ आई कि मैंने ही इनको अट्रैक्ट किया और जो मेरे को सीखना था मैंने वो सीखा। अब अगले लेसन में क्या होगा, अगली लाइफ टाइम में क्या होगा, ए बी का कॉन्ट्रैक्ट टूट जाएगा, ए बी बाहर हो जाएंगे, ए आगे चली जाएगी सी के साथ किसी और कॉन्ट्रैक्ट में, और बी क्योंकि सीखा नहीं है तो वो डी के साथ चले जाएगा, क्योंकि उसको वही सेम लेसन अभी रिपीट करना है। तो डी कौन होगा, जिसकी सेम तरह की मैचिंग होगी, सेम तरह की एनर्जी होगी, सेम तरह का ये लेसन जिसे सीखना होगा, तो वो किसी और एनर्जी के साथ उस चीज़ को पिक करेगा।
कभी कभी हमें लगता है कि कुछ कपल्स टोटल मिसमैच लगते हैं, ऐसा लगता है कि ये आ कैसे गए एक साथ। तो आप कह रहे हैं कि ये इन्होंने भी एक दूसरे को आकर्षित किया है,
बिल्कुल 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 किया है,
माने आपका छत्तीस का आंकड़ा हो तब भी आपने आकर्षित किया है।
एब्सोल्युटली,
और आप जब तक लेसन लर्न नहीं करेंगे you will you will keep on attracting ऐसे लोग इन योर लाइफ, चाहे वो स्पाउस की फॉर्म में ना हो, चाहे वो आप किसी दोस्त, किसी बॉस की फॉर्म में हो,
बिल्कुल बिल्कुल। पेरेंट्स की फॉर्म में हो, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। जैसे फॉर एग्जांपल किसी डॉटर की अपने पिता के साथ बनती नहीं है, पिता एक कन्वेंशनल नेचर के हैं, बच्चे को अपना डिसीजन नहीं लेने देते हैं, ज़्यादा पढ़ाई नहीं कर पाई, ज़्यादा अपनी मर्जी का करियर नहीं चुन पाई और शादी कर दी, है ना, शादी के लिए डिसीजन हो गया। तो बच्ची अपने पिता से एक एनिमोसिटी ऑलरेडी एक हाँ कर चुकी है और कहीं ना कहीं उसके मन में ये है कि मेरी शादी होगी, मैं कर लेती हूँ, एटलीस्ट मेरा पापा से तो पीछा छूटेगा, है ना।
महसूस करती है। हम्म। हम्म।
उस बच्ची ने शादी कर ली। अब थोड़े टाइम के बाद क्या होगा, जो इश्यूज उसे फादर में दिखते थे उसे अब अपने हस्बैंड में दिखेंगे सेम। क्यों? क्योंकि रिश्ते बदल सकते हैं पर जो आपको सीखना है वो कहीं नहीं बदलेगा। चेहरे बदल जाएंगे पर जो आपको सीखना है वो नहीं बदलेगा।
जी, तो जैसे कि माने हम थोड़ा डाइग्रेस कर गए हैं बुक से पर ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि कई पेरेंट्स की अपने बच्चों के साथ बिल्कुल नहीं बनती and the parent is spiritual and into meditation, लेकिन बच्चे बहुत अपोज करते हैं।
जी। <laughs> जी।
ऐसा सिचुएशन कई बार हमको फ़ोन पर भी आता है और लोग मेल भी करते हैं।
जी। जी।
तो क्या ये भी हमने इन बच्चों को भी तो हमने अट्रैक्ट किया है?
बिल्कुल। देखिए, जो बच्चे होते हैं पेरेंट्स की अनहील्ड सेल्फ को मिरर करते हैं। जो पेरेंट्स ने अपनी लाइफ टाइम में हील नहीं किया होता है, बच्चे उस चीज़ को मिरर करेंगे, क्योंकि यूनिवर्स के पास कोई तरीका नहीं है सिखाने का। मैं कहूँ ऊपर से भगवान शिव आएंगे या जीसस क्राइस्ट आएंगे और मुझे बताएंगे बेटा तुझे ये सीखना है, ऐसा नहीं होने वाला है ना।
या <laughs>
पर वो लोगों के माध्यम से मुझे सिखाएंगे। लोग मेरे जीवन में जब आते हैं तब मुझे पता चलेगा, देखने को मिलेगा कि अगर ये व्यक्ति आया, मेरे अंदर ऐसा क्या है जो मैंने इनको अट्रैक्ट किया। तो बच्चे जो होते हैं, जो पेरेंट्स अपने कंसर्न्स को क्लियर नहीं कर पाते, अपने इश्यूज को हील नहीं कर पाते, बच्चे वही चीज़ लेके आएंगे। फॉर एग्जाम्पल, किसी लड़के का, now that he is become a man, let's say उनकी शादी हो गई, जब वो छोटे बच्चे थे उनका अपने फादर के साथ अच्छा रिश्ता नहीं था। फादर के साथ बड़ा कंसर्निंग और कॉन्फ्लिक्टिंग, लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग थी। फादर बड़े बॉसी थे, बच्चे को बड़ा पोकी लगता था, ऐसी चीज़ें फील होती थी। और बच्चे ने पिता के प्रति अपना जो हेटरेट था वो ग्रो किया। अब वो आदमी बन गया। आज उसे ये लगता है कि मेरे जो पिता ने मेरे साथ किया, मैं अपने बच्चे के साथ वो नहीं होने दूंगा, ऐसा सोचा। और उस स्पेस से उस व्यक्ति ने अपने बच्चे के लिए सारी परवरिश करनी शुरू करी, सारा कुछ बेस्ट करना शुरू किया। अब इस स्पेस में होगा क्या, सारा कुछ करने के बावजूद भी बच्चे को, उनके बच्चे को उनसे कंप्लेंट रहेगी। क्यों रहेगी? क्योंकि आपका जो शुरुआत थी कि मेरे पिता ने मुझे नहीं दिया, मैं अपने बच्चे के साथ ये चीज़ नहीं होने दूंगा, तो ये शुरुआत ही एक लैक से है कि मुझे कम मिला, रिजेक्शन से है, नॉट इनफ से है। तो उस चीज़ को धक्के, जैसा बीज होगा वैसा ही पौधा लगेगा ना। जब बीज ये है तो पौधा कैसे कुछ और लग जाएगा।
राइट,
पर अगर ये व्यक्ति अपने पिता के साथ दिल में संधि बिठाता है, मैं बाहर का एक्शन नहीं बता सकता कि बाहर जाके अपने पिता को क्या करे, मैं वो नहीं बता सकता, पर अंदर क्या कर सकते हैं, अपने पिता को एक्सेप्ट करें, अपने आप को ये कहें कि जो मुझे मिला वो भरपूर है, मैं उससे संधि करता हूँ, मुझे कोई कंप्लेन नहीं, बहुत मिला मुझे मेरे पिता से and I am grateful for it. अब इस स्पेस से अगर अपने बच्चे को देंगे तो क्या अंतर नहीं आएगा?
डेफिनेटली।
तो एक और सवाल इससे निकल कर आता है कि आजकल पेरेंट्स और बच्चों में बड़ा लट्टिफ रहता है कि अ, मुझे आईफोन नहीं लेके दिया, लेटेस्ट मॉडल नहीं लेके दिया, मेरे सब फ्रेंड्स के पास है। मटेरियल चीज़ों को लेकर बहुत टिफ रहता है, इतनी बड़ी कार नहीं है हमारे पास, बाकी सब फ्रेंड्स के पास इतनी बड़ी कार है। ये सब कहाँ से आता है?
देखिए, जैसे कि मैंने कहा कि पेरेंट्स के अनहील्ड इश्यूज बच्चे रिफ्लेक्ट करते हैं। तो अगर पेरेंट्स भी मोबाइल ज़्यादा चलाते हैं, मोबाइल के साथ ज़्यादा बिजी हैं, तो बच्चा भी वही सीखेगा। कंसर्न मोबाइल नहीं है, आईपैड नहीं है, कंसर्न ये है कि पेरेंट्स का कितना क्वालिटी टाइम बच्चे को मिलता है, है ना। पहले जब हम छोटे थे, मुझे लगता है हार्डली पाँच छः साल जब हम उससे छोटे थे, हार्डली हमें बोर लगता था। पर आजकल का तीन साल का बच्चा कहता है मुझे तो बोर बोर हो रहा। क्यों? क्योंकि इतना कुछ अवेलेबल हो गया है ऑलरेडी आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए कि आपको अपने पेरेंट्स के साथ समय नहीं है। नहीं तो बच्चे को तो एक माचिस की डिबिया दे दो खाली सी, वो सारा दिन उसके साथ खेलता रहता था। आजकल ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इतना सारा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, इतने सारे रिसोर्सेज बाहर अवेलेबल हैं, पेरेंट्स अपने बिजी हैं, बच्चे को केयर टेकर देख रहा है, है ना। तो क्या है, जब टाइम स्पेंड नहीं हो रहा, जब क्वालिटी नहीं आ रही आपके रिश्ते में, तो बच्चा तो फिर ये चीज़ें मांगेगा, हैप्पीनेस को बाहर ही ढूंढेगा, क्योंकि पेरेंट्स वो रिफ्लेक्ट कर रहे हैं।
हम्म।
पेरेंट्स के लिए बाकी सारी चीज़ें मायने ज़्यादा रखती हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप अपने बच्चे के लिए मटेरियल गेन्स ना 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 लेकर आएँ, अच्छा कमाएं, पर अपने बच्चे के लिए क्वालिटी टाइम उसका रिप्लेसमेंट नहीं हो सकता। आपका बच्चा सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपकी,
क्या <laughs>
at least for first twenty one years.
या Absolutely.
<laughs>
तो अगर मान लीजिए कोई हो गया ट्वेंटी वन ईयर्स का और अभी तक उसके मन में वो ट्रॉमास हैं,
हम्म
तो अब अब उनको कैसे रिजॉल्व किया जाए? हो गया, अब इक्कीस साल निकल गए, अब क्या करें?
जी जी जी, कोई बात नहीं, जब जागे तभी सवेरा।
तब सवेरा।
हाँ, पेरेंट्स अपने पे काम कंटिन्यू रखें, काम अपना कंटिन्यू करें। आपको जो रियलाइज़ हो रहा है, मुझे पता है आपको गिल्ट आएगा कि हाय मैंने अपने बच्चे को ये किया वो किया, पर गिल्ट कुछ सर्व नहीं करेगा।
यस,
अपने गिल्ट को रिप्लेस करें लर्निंग से। गिल्ट क्योंकि हमें मिस्टेक लगता है, पर लर्नर्स एटीट्यूड रखें। आप देखिए, आज मैं, आप और हम दोनों कितनी मिस्टेक्स करते हैं, आज भी करते हैं, है ना।
एब्सोल्युटली।
And it is okay to make mistakes. अपनी मिस्टेक से जब हम सीखते हैं और उस चीज़ को प्रोग्रेस करते रहते हैं, फिर क्या होगा, आपका 21 साल का बच्चा भी उस एनर्जी को पिक करेगा।
इनडायरेक्टली करेगा क्योंकि आप उसके लिए पूरा काम नहीं कर सकते, क्योंकि अब उसका एक कार्मिक प्लान एक्टिव है, क्योंकि बड़ा हो चुका।
He has his own soul plan, या
हाँ, तो पर आपका वो जो उसको कंसर्न भी हुआ आपकी पेरेंटिंग से, वो भी उसके लिए एक स्टेपिंग स्टोन बनेगा अपने आप को जानने के लिए।
बड़े पेरेंट्स बहुत गिल्ट रिडन रहते हैं। स्पिरिचुअलिटी में आते ही सबसे पहले आप गिल्ट में आ जाते हैं कि हाँ ये मैंने क्या कर दिया इस बच्चे के साथ, इससे कैसे बाहर निकले।
हम्म, क्या कर दिया। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हम्म, देखिए यही याद रखें कि गिल्ट को रिप्लेस करें लर्निंग से।
What's my learning in this?
हाँ, what's my learning in this and it is okay to make mistakes. अगर कोई व्यक्ति गलती नहीं कर रहा है यानी कि वो ग्रो नहीं कर रहा है। If you are not making a mistake you are not growing.
तो दोस्तों, ये थी हमारी बातचीत hitesh vashisht जी के साथ। आज हमने सुंदरम के सुंदर मैसेज को जाना। बातचीत का ये सिलसिला जारी रखेंगे अगले एपिसोड में। अगर आप ये एपिसोड टीवी पर देख रहे हैं तो हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। Thank you. Love and light.